देखिए इस लहंगे का फाइनल लुक जो है बनकर तैयार हो चुका है और कुछ देखिए अटैच करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। इस लहंगा डिजाइन को आप साड़ी के कपड़े में भी बना सकते हैं और नेट में भी बना सकते हैं। इसको बनाना काफ़ी आसान है। यह एक कली वाली लहंगा है जो काफ़ी यूनिक है और पार्टी वेयर है, यानी शादी ब्याह में भी पहन सकते हैं आप इसे और शादी के लिए भी यूज कर सकते हैं, नॉर्मल भी पहन सकते हैं फंक्शन के लिए, ठीक है। इसको बनाने के लिए कोई ज़्यादा चीज़ की ज़रूरत है नहीं। एक आपको इम्पोर्टेड चैन ले लेना है और मैंने ये नेट का कपड़ा लिया है जो तीन मीटर नेट का कपड़ा है और ये बटर कैप लिया है जो ये बटर कैप दो मीटर है। तो अस्तर के कपड़े को पहले हम साइड में रखते हैं, पहले मेन कपड़े पे हम कली कटिंग कर लेते हैं कि किस तरीके से कली कटिंग करना है वो चीज़ आपको समझ लेना है। इसमें जो मेजरमेंट जो लगेगा मैं इस पर लिख कर बता देता हूँ आपको। सबसे पहले आपको लंबाई चाहिए, उसके बाद चाहिए आपको कमर, हिप की जरूरत नहीं है। उसके बाद आपको घेरा कितना चाहिए वो आपको समझना है। तीन चीज की जरूरत है। हमारा कपड़ा जो है तीन मीटर है तो इसकी घेर जो है वो अढ़ाई से पौने तीन मीटर तैयार होगा, यानी two point seventy five metre तैयार होगा, ठीक है, पौने तीन मीटर। कमर जो है इसका हम थर्टी टू ले रहे हैं रेडी, और लंबाई ले रहे हैं हम थर्टी एट, ठीक है। इतना हमें मेजरमेंट की जरूरत पड़ेगा, ठीक है। अब इसी के हिसाब से हम और इसके हिसाब से कली को कैलकुलेट करेंगे और कटिंग करेंगे। इसमें मेथड क्या है और कैसे करना है वो हम आपको इसको बिछाकर फिर समझाते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है। अगर आप सेम डिजाइन बनाते हैं तो आपको लंबाई जो है, अगर नेट इस तरीके की साठ के पन्ना होगा तो ज़्यादा कपड़ा नहीं लगेगा, तीन मीटर में ही हो जाएगा। अगर आप साड़ी के कपड़े से बनाते हैं, साड़ी वाले जो फैब्रिक होता है उससे, उसकी पन्ना 44 की है, तो आपको नीचे के लिए अलग से और कपड़ा लेने की जरूरत पड़ जाएगा, यानी एक मीटर के आसपास। तो टोटल आपको चार मीटर लग जाएगा, यानी अगर एक साड़ी है पाँच साढ़े पाँच मीटर का तो उसमें हो जाएगा। तब जो भी हमारा लंबाई आएगा सेम डिजाइन बनाने के लिए मैं बोल रहा हूँ, उसमें से आपको छः इंच कम कर देना है। देखिए डिजाइन के बाद छः इंच कम करना है, यानी यहाँ तक हमारा डिजाइन है तो हम यहीं से इसको मापने वाले हैं। नहीं, लंबाई हमारा है अड़तीस इंच, तो अड़तीस इंच में छः इंच कम कर देंगे तो आएगा बत्तीस इंच। तो इस तरीके से हम इसको बत्तीस इंच माप लेंगे, ठीक है। जहां पे भी हमारा बत्तीस इंच आए, बत्तीस इंच पे हम निशान लगा देंगे और यहां से इसको हम सीधा सीधा ऐसा कटिंग कर देंगे।
अब इसको हम यहाँ से काट देंगे। इसको जो मैंने कटिंग किया है, ये वाला कपड़ा जो है इसको रखेंगे हम साइड में और इसको नीचे के साइड हम लगाएंगे। नीचे के साइड बोले तो एक्स्ट्रा जो नेट दिख रहा है वो नेट हम इसमें लगाने वाले हैं। इसको इसी तरीके से सेम रख देंगे, ठीक है। और इसको भी हम लंबाई सीधा कर लेंगे काट करके। बेल्ट भी हम इसी में से लेंगे। अब बच गया हमारा ये पार्ट, थोड़ा सा टेक्निकल चीज़ है तो उसको आपको समझना पड़ेगा। देखिए कैलसी ले लेता हूँ मैं, बताता हूँ इसमें आपको। लंबाई में आपको कुछ भी नहीं करना अभी, घेर पहले देख लेना। सबसे पहले घेर देखना है कि घेरा हमें कितना चाहिए। तो घेरे के लिए आपको जितना भी है, यानी ये पौने तीन मीटर है तो कितना हो जाएगा 275 सेंटीमीटर, यानी 100 सेंटीमीटर के एक मीटर होता है। इसको सेंटीमीटर में हम कटिंग करेंगे तो 275 सेंटीमीटर। अगर आपको सेंटीमीटर समझ में नहीं आता होगा तो ये जो है ये सेंटीमीटर में आता है और ये इंच में आता है, जितना भी एक दो लिखा है और ये जो एक दो लिखा है, ठीक है। तो सेंटीमीटर के हिसाब से लेंगे तो जितना मीटर चाहिए उतना सेंटीमीटर हो जाएगा हमारा, ठीक है, उतना 100 सेंटीमीटर। तो यहाँ 275 सेंटीमीटर हमें लेना है, तो 275 सेंटीमीटर यहाँ पे हम लिखेंगे 275। अब इसको हम जितना कली में हमें कटिंग करना है उतने कली में डिवाइड कर देना है हमें, ठीक है। जैसे कि इसमें मैं 16 कली लूंगा, 8 कली आगे ले लूंगा और 8 कली पीछे ले लूंगा, तो इसके हिसाब से 16 कली हो गया। तो 16 कली के हिसाब से हम इसमें 275 सेंटीमीटर भागा कर दूंगा 16, ठीक है। तो इसमें कितना आ रहा है हमें देख लीजिए, सत्रह पॉइंट इक्यासी यानी 18 सेंटीमीटर इसको मान के चलते हैं, ठीक है। तो 18 सेंटीमीटर के हमारा कली कटेगा जो नीचे की भाग होगा, यहाँ की भाग जो होगा वो 18 सेंटीमीटर होगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं 18 सेंटीमीटर ताकि भूल ना जाए, ठीक है। अब कमर की बात आती है, कमर हमें देख लेना है, जितना भी आपका कमर होगा इंच में उसको सेंटीमीटर में कर लेना। कैसा, इस तरीके का टेप होगा तो यहाँ पे देखना है आपको। देखिए यहाँ पे आ गया बत्तीस, तीस इंच में 82 सेंटीमीटर होता है। 32 इंच में 82 सेंटीमीटर हुआ तो 82 सेंटीमीटर हम यहाँ पे लिखेंगे 82, और फिर इसको भाग कर देंगे हम 16 से। कितना आया, पांच पॉइंट पंद्रह, बारह सेंटीमीटर हो गया, यानी इसको हम मान लेते हैं 5.13 सेंटीमीटर है। इसके हिसाब से हमारा कौन सा कमर वाला भाग रहेगा, तो 5.13, ठीक है। अब इसके हिसाब से कमर वाला भाग हम इतना लेंगे और घेर वाली भाग हम इतना लेंगे, एक कली की चौड़ाई इतना होगा। अब इसको काटना कैसे वो चीज भी समझना आपको जरूरी है, अभी भी काम खत्म नहीं हुआ है। इसको हम रख देते हैं साइड में। समझ में आ गया कि क्या कर रहा हूं मैं, जो भी परेशानी है यहीं पे है, इसके बाद कुछ भी परेशानी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे भी हम कट कर देते हैं, इसको मोड़ेंगे या ऐसे ही छोड़ देंगे।
क्योंकि ये नेट है तो नेट में ज़्यादा तकलीफ नहीं होगा। अब सेंटीमीटर हमें लेना है, ध्यान से देखिएगा, एक बार आपको समझना पड़ेगा। यहाँ पे 18 सेंटीमीटर हो गया। अब एक सेंटीमीटर इधर की मार्जिन और एक सेंटीमीटर इधर की मार्जिन, यानी दो सेंटीमीटर हमें और लेना है, तो दो सेंटीमीटर यहाँ तक ले लिए। ये नेट है तो इसमें ज़्यादा मार्जिन की जरूरत नहीं आएगा, कम से कम मार्जिन में हो जाएगा। यानी हम नीचे की भाग 20 सेंटीमीटर रखेंगे, ठीक है। अब 20 सेंटीमीटर है, अब यहाँ पे हम 20 सेंटीमीटर माप लेंगे, यहाँ आ गया, इसके आधा कर लेंगे हम 10 सेंटीमीटर, तो ये हमारा क्या हुआ, सेंटर निकल गया, ठीक है, 10 सेंटीमीटर सेंटर निकल गया। अब दोनों के साइड में हम पौने तीन तीन सेंटीमीटर माप देंगे, ठीक है। ये हो गया पौने तीन और ये हो गया पौने तीन, इतना इतना सेंटीमीटर इधर माप दिया मैंने। अब इसमें भी एक एक सेंटीमीटर हमें जो है मार्जिन ले लेना है इतना। इसको हम यहाँ रखेंगे, नेट है तो थोड़ा सा दिक्कत होगा आपको समझने में ऐसा, और इसको हम ऐसा ले लेंगे। एक कली काटने में दिक्कत है, उसके बाद कोई भी दिक्कत नहीं होगा ऐसा। और ये लहंगा है तो इसमें ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, ऐसा। देखिए इस तरीके से हमारा कली निकल गया। इतने विस्तार में आपको कोई समझाएगा नहीं कि किस तरीके से मैं समझा रहा हूं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि कली कैसे कटिंग करना है। पहले मैं एक पल्ला कट करता हूं, फिर आगे समझाता हूं। देखिए ये हमारा कली कट गया। अब इसी को रख रख कर हम तीन बार हमें और चाहिए कली, तब जाके चार होगा तो चार चौक सोलह हो जाएगा। तो एक यहाँ रखेंगे, ऐसा करके रख देंगे, क्योंकि ये वन साइड कटिंग करना है, टू साइड है ही नहीं। और एक हम यहाँ रखेंगे और लास्ट वाला में थोड़ा सा हमें कम पड़ रहा है, ठीक है, तो घेर हम उतना कम कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि कपड़ा ही हमारे पास उतना ही है। देखिए हो गया, सभी कली को मैंने बैठा दिया है। अब इसको जो ऊपर की कली है उसके हिसाब से इसको हमें काट देना है। देखिए हमारा 16 कली कटकर रेडी हो चुका है। अब इसमें हमें कुछ नहीं करना है, इसको रख देंगे हम साइड में। अब चलते हैं अस्तर पे। अस्तर में आपको ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, इस तरीके से अस्तर बिछा लेना है फोर फोल्ड में। देखिए ऐसा मैंने किया है, तो इसी तरीके से आपको बिछा लेना है।
और बिछाने के बाद आपको एक लंबाई माप लेना है। जितना भी आपका लंबाई है उतना लंबाई आपको मापना है। जितना भी लहंगे का लंबाई है उससे आपको एक इंच कम निशान लगा देना है। देखिए 38 है तो मैं 37 पे निशान लगा दिया है यहाँ पे। और उसके बाद आपको कमर माप लेना है। कमर जितना भी है उतना पूरा कमर मापना है। उसकी चौथे भाग में मापा जाएगा तो आठ इंच आएगा, आठ चौक बत्तीस, ठीक है, इतना। और एक इंच मार्जिन, समझ गए। और आधा इंच यहाँ पे या एक इंच कर्व शेप देना है आपको, ऐसा। ओके, अब यहाँ पे हमने सैंतीस इंच मापा है तो ये छत्तीस इंच हुआ यहाँ तक, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ से भी छत्तीस इंच माप लेंगे, देखिए ये कोने को, ओके, ऐसा। और इस जगह भी छत्तीस इंच हम मापेंगे, यहाँ पे दो तीन जगह माप लेना है आपको इस तरीके से। और ऐसा देखिए राउंड निशान लगा देना है, ठीक है, ये हो गया। और इसको सीधा सीधा ऐसा हम ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा इसमें। देखिए अस्तर में इतना ही है, ज़्यादा कुछ है नहीं। तो इसी तरीके से आपको अस्तर को भी कट कर देना है। देखिए हमारा अस्तर जो है कटिंग होकर रेडी हो चुका है। इसके बाद हम इसकी बेल्ट कटिंग करेंगे। बेल्ट की चौड़ाई हमें दो इंच रखना है, तो इसी अस्तर के हिसाब से हमें बेल्ट भी कटिंग करना है। इसके लिए आपको कोई भी नॉर्मल बकरम भी ले सकते हैं और कड़क वाली बकरम भी ले सकते हैं। मैंने ये वाला बकरम ले लिया है, ठीक है, और यहाँ तक है तो इसी हिसाब से रख लिया है मैंने। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको ऐसा डबल फोल्ड कर देंगे, तब जाके हमारा दो बेल्ट होगा, नहीं तो सिंगल बेल्ट हो जाएगा। और ऐसा करके इसको हम इस पे रख देंगे, देखिए ऐसा ऐसा निशान लगा देंगे, ठीक, इसको ऐसा ले लेंगे, ओके। अब दो दो इंच चौड़ा करके इस पे निशान लगाएंगे हम, देखिए।
आप इसे अपने हिसाब से भी कटिंग कर सकते हैं। देखिए बेल्ट हमारा कट चुका है। अब इसको हम क्या करेंगे, अस्तर के कपड़े पे चिटका लेंगे। देखिए बेल्ट को मैंने चिटका दिया है। अब हमें क्या करना है कि ये वाला जो कपड़ा है बचा हुआ, ये वाला कपड़ा, इसको हमें लेना है और यहाँ से हमें इसमें लगाना है। देखिए यहाँ से, तो एक क्या करेंगे हम, एक निशान लगा देंगे यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा एक निशान लगा देंगे और इसी निशान पे हम और इसी स्तर के हिसाब से हम ये वाली नेट को इसमें अटैच करने वाले हैं। इसके लिए मैंने निशान लगा दिया है। अब देखिए सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें हम कली को ज्वाइन करेंगे, बाकी कपड़े को हम साइड में रख देंगे। ठीक है, कली जो है हमारा दो दो कली एक साथ में लेंगे और आधे आधे पल्ला में ज्वाइन करना है, नहीं आठ पल्ला आगे के लिए और आठ पल्ला पीछे के लिए। तो कैसे ज्वाइंट होगा वो चीज़ देखिएगा आप ध्यान से। देखिए ये है, उल्टा सीधा देखते हुए जाना है आपको, ऐसा ना हो कि आप दोनों उल्टा उल्टा ज्वाइन कर ले। ठीक है, तो ये देख लेना है और एक उल्टा एक सीधा रख लेना है, एक दाब मार्जिन लेकर और ज्वाइंट करते जाना है। देखिए इस तरीके से आपको कली ज्वाइन करना है। पहले हम दो दो कली को ज्वाइन करेंगे। ये हमारा चार कली हुआ। मैं एक साइड का पल्ला जोड़ कर दिखा देता हूँ आपको, फिर दूसरे साइड का नहीं बताऊंगा क्योंकि सेम तरीके से आपको दूसरे साइड का करना है। तो आठ पल्ला हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, दो दो पल्ले को एक साथ ज्वाइन करेंगे, यानी ये चार हो गया। तो चार को पहले हम एक बार ऐसा खोल देंगे और इसमें ओवरलॉक या इंटरलॉक करने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये नेट का कपड़ा है। अगर आपका दूसरा कपड़ा है तो उसमें आपको ओवरलॉक कर लेना ज़रूरी है। देखिए ये कितना हो गया, चार पल्ला हो गया। देखिए ठीक है, ये चार हो गया। अब फिर से चार करेंगे। जोड़ने का मैं सिर्फ तरीका बता रहा हूँ, नहीं तो आप एक एक पल्ला जोड़ते रह जाओगे। ये हो गया हमारा आठ पल्ला, यानी चार इधर चार इधर। तो अभी हम फिर से इसको ऐसा खोल देंगे, ठीक। और ऐसा खोलने के बाद फिर इसको ऐसा डबल कर देंगे हम।
तो देखिए एक साइड का पल्ला इस तरीके से आपको दिखेगा ऐसा, और इसको हम एक बार कमर की मेजरमेंट कर लेंगे कि हमारा कमर जो है वो परफेक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो उसके लिए ऐसा मापेंगे, हमें कितना चाहिए, 16 इंच चाहिए रेडी में, तो ये 18 इंच आ रहा है, 1 इंच इधर की मार्जिन और 1 इंच इधर की मार्जिन। तो इसी तरीके से हम दूसरी साइड की पल्ला ज्वाइन कर लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। देखिए मैंने दोनों पल्ले को जो है ज्वाइंट कर दिया है और कुछ इस तरीके से आपको दिखने वाला है, उल्टा सीधा रखा हुआ है। देखिए इस तरीके से देखेंगे आप तो। अब हम क्या करेंगे, जो बचा हुआ नेट है, जो नीचे का नेट है, उसको हम अस्तर के साथ अटैच करने वाले हैं। अब कैसे अटैच करना है वो चीज़ ध्यान दीजिएगा। जो भी नेट बचा हुआ है आपको उसे दो भाग में डिवाइड कर लेना है। इस तरीके से दो भाग में कटने के बाद आपको इसमें गेदिंग मारना है, गेजिंग देना है। इधर पे जो गेदर्स की बूट आता है उससे भी दे सकते हैं और मैनुअल हाथ से भी इसको इसमें गेदर्स दे सकते हैं। अब गेदर्स कितना देना है, इतना ही देना है जितना आपका यहाँ पे अटैच करने में एडजस्ट हो जाए। यहाँ पे देखिए यहाँ से और यहाँ तक दोनों पल्ला में, यानी पूरा खोलने के बाद जितना में एडजस्ट हो जाए उतना में आपको गेदर्स देना है। इसको गेदर्स देकर कम करना है, ठीक है। तो मैं उसी तरीके से गेदर्स दे लेता हूँ, फिर आपको इसमें अटैच कैसे करना है वो बताता हूँ। इतना मैंने गेदर्स दिया, अब इसको देख लेंगे कि परफेक्ट है या नहीं है। उतना परफेक्ट होगा तो ठीक है, नहीं तो थोड़ा सा और गेदर्स को हम बढ़ा देंगे। अब इस अस्तर को आपको ले लेना है और उसके बाद यहाँ पे आपको एक कट लगा देना है। कट इसलिए लगाना है ताकि आपको पता चले कि चारों पल्ले में हमें गेदर्स यहीं से देना है। तो मैं इस तरीके से कट लगा दिया हूँ। अब इसको ऐसा रखूंगा ऐसा, और उसके बाद इस पल्ले को ले लूंगा और ऐसा रखकर इस पे अटैच कर दूंगा। देखिए ये कुछ इस तरीके से अटैच हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। ओके, अब इसमें हम जो कली वाले पल्ला है उसको अटैच करेंगे। कैसे अटैच कर लेंगे, यहाँ से ऐसा लेकर और इसमें अटैच करना है हमें, और सभी कली को एक ही साइड गिराना है तभी जाकर अच्छा दिखेगा। मार्जिन जिस है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, नहीं तो अच्छा नहीं दिखेगा। देखिए अटैच करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा ऐसा, जब अस्तर लग जाएगा उसके बाद, ठीक है। और नीचे की साइड अब मैं आपको दिखा दूं तो यहाँ पे जो है ये नेट एक्स्ट्रा हो चुका है। तो सेम तरीके से आपको दूसरा पल्ला भी बना लेना है। देखिए मैंने दोनों पल्ले को अटैच कर दिया है। अब हम साइड की सिलाई लगाएंगे, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। साइड की सिलाई लगाने के लिए ये ऊपर और ये नीचे ऐसे करके रख देंगे और यहाँ से शुरू करेंगे। एक इंच हमने मार्जिन लिया था तो एक इंच मार्जिन हम ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है, ऐसा।
और उसके बाद यहाँ तक पाँच छः इंच तक यहाँ तक जो है वो साथ में लाएंगे। उसके बाद इसको हम अलग अलग करेंगे। वो मैं कई वीडियो में बता चुका हूँ, फिर भी मैं बता देता हूँ क्योंकि नीचे वाला भाग थोड़ा सा अलग है, तो उसको कैसे करना है वो आपको पता चलना चाहिए, ठीक है। तो इसको हम ऐसा लेंगे, यहाँ तक आए, यहाँ तक आके इसको यहाँ पे लॉक करेंगे और फिर ऐसा करेंगे, फिर दोनों को अलग अलग कर देंगे और ये वाले को पहले ऐसा करके और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे, ठीक है, ऐसा। उसके बाद इसको हम पूरा नीचे तक ले जाएंगे। उसके बाद इसको हम ऐसा कर देंगे और फिर से यहाँ से हम सिलाई ले लेंगे। देखिए ऐसा यहाँ पे लाएंगे और जो अंदर वाला पल्ला है उसको थोड़ा सा हम कट लगाएंगे ऐसे और इसको अंदर कर देंगे इस तरीके से, ताकि हमारा शेप जो है वो परफेक्ट आए। फिर यहाँ से हम इसको कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा खुला छोड़ देंगे ताकि हमें ये जो चिप मारना है अस्तर का वो मार के और फिर यहाँ से पूरा कंटिन्यू सिलाई लगाएंगे। अब इसी तरीके से सेम दूसरे साइड का भी सिलाई आपको लगा लेना है। दूसरे साइड में हम चैन लगाने वाले हैं, तो यहाँ तक पाँच से छः इंच छोड़ देना है, उसके बाद आपको सिलाई लगाना है, ठीक है। देखिए साइड की सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरीके से आपका लहंगा जो है वो दिखने वाला है। और मैंने नीचे का जो सिलाई है वो भी लगा दिया है, यहाँ का सिलाई देख लीजिए। तो ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब सिर्फ हम क्या करेंगे, इसमें से मार्जिन काट कर हटा देंगे और उसके बाद इसमें चेन लगाएंगे। जो जीप लगाना मैं आपको नहीं बता रहा हूं क्योंकि दो तीन video में बता चुका हूं। हाँ, बेल्ट इसमें कैसे लगाना है वो तरीका मैं बताऊंगा और बेल्ट कैसे बनाना है वो भी बताऊंगा, ठीक है। बेल्ट बनाने के लिए ये वाला जो कैनवस मैंने चिपकाया था प्रेस से वो ले लिया है। अब जो बचा हुआ हमारा नेट होगा वो नेट को हम ले लेंगे, ठीक है, जो मैंने बचा के रखा है। और इस नेट को उल्टा सीधा देखकर इस पे दोनों पल्ले को अटैच करना है। कैसे अटैच करना है, ऐसा देखिए, ऐसा ऐसा करके इस पे अटैच करेंगे। देखिए इस तरीके से हमें अटैच करना है इसको। देखिए ऐसे अटैच करने के बाद इसको हम कट करके बाहर निकाल लेंगे। ऐसे कट करके निकालने के बाद इसको आपको मेजरमेंट करके देख लेना है। ऐसा चैन लगा देंगे हम उसको और ऐसा करके देखेंगे कि हमारा एक कहाँ तक परफेक्ट आ रहा है। ऐसा करके देखिए, उतना ही रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है। तो यहाँ से देखिए ऐसा, ओके। अब इसको बाकी हम कट करके निकाल देंगे। इतना ये हुआ और इतना हमें चाहिए इधर पे मार्जिन मोड़ने के लिए। क्यों चाहिए मोड़ने के लिए वो मैं अभी बताऊंगा, ठीक है। तो ये रहा आपका पूरा परफेक्ट। इसको दोनों को रखकर हम और कट कर लेंगे ऐसा। इस साइड से जो है मोड़ देंगे दोनों पल्ले में, जो राउंड वाला हमारा साइड होगा उधर से ऐसा।
उसके बाद आपको बचे हुए अस्तर का पल्ला लेना है और इस पर सिलाई लगाएंगे। कौन से साइड का सिलाई लगाएंगे? इस साइड का। देखिए अब उसके बाद हम इसमें एक दाब इस साइड से मार्जिन रखकर इसको कट करेंगे। देखिए मैंने ऐसा कट कर दिया है। अब इसको हम ऐसा खोल देंगे, ठीक है, और इसको भी ऐसा खोल देंगे, ऐसा खोलकर और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। उसके बाद ये हो गया। अब यहाँ पे हम एक ऐसा सिलाई देंगे। अब इसे अटैच करना है। अटैच कैसे करना है? उल्टे से सीधे में अटैच करना है, ठीक है। देखिए इसको हम खोल देंगे चैन को और ऐसा रखेंगे, ध्यान से समझिएगा, इस तरीके से रखेंगे। और जहाँ पे हमारा ये सेंटर है, बीच वाला भाग, वहाँ से हम इसको ऐसा रख कर ऐसा देख लेंगे कि हमारा परफेक्ट कहाँ पे आ रहा है, ऐसा करके, ठीक है, ऐसा। और फिर उसके बाद जो भी बच रहा है उसको बाहर निकाल के और ऐसा सिलाई लगाएंगे। अब इसको ऐसा हम घुमा देंगे और घुमाने के बाद यहाँ पे ध्यान से समझिएगा कि क्या करना है दोनों साइड का, ठीक है। ये हमारा जो है वो इस तरीके से अटैच होगा, तो इसको ऐसा ले लेना है, ऐसा मिला देना है, ठीक। अब इसको जो है ना पक्का करना है ऐसा, यहाँ पे क्यों पक्का करना है वो चीज़ भी मैं बताऊंगा। ज़्यादा मार्जिन से पक्का नहीं करना, जितना आप मार्जिन रखें उतना ही मार्जिन से पक्का करना है। देखिए इस लहंगे का फाइनल लुक जो है बनकर तैयार हो चुका है और कुछ इस तरीके से आपको फाइनल लुक दिखने वाला है।
ऐसा। और इसलिए पक्का किया है क्योंकि ऐसा अटैच करूंगा और इसमें खुला रखूंगा तो यहाँ से जो है इसमें डोरी लगा सकते हैं आसानी से लोग, ठीक है।
तो ये डिजाइन आपको कैसा लगा और बनाने में कितना क्रिटिकल है और कितना आसान है वो कमेंट्स करके जरूर बताइएगा।
अब इसको हम ऐसा पकड़ के ऐसा रखकर और पक्का कर लेंगे पूरा, और इसको पक्का करने के बाद डायरेक्ट फाइनल लुक आपको दिखाता हूँ।
अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।